हेलो फ्रेंड्स, satrangiknitting पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको दो फंदे का एक बहुत ही आसान सा पैटर्न बताने जा रही हूँ। इसे आप जेंट्स sweater में डाल सकते हैं, लेडीज sweater में डाल सकती हैं, कार्डिगन में डाल सकती हैं, बच्चों के sweater में डाल सकती हैं, कैप में डाल सकती हैं, किसी भी प्रोजेक्ट पर आप इसको डाल सकते हैं। किसी भी कलर में आप इसको डालिए, बहुत अच्छा लगेगा। और जो हमारी बिगनर्स बहनें हैं वो भी इस पैटर्न को डाल सकती हैं। फ्रंट साइड से हमारा पैटर्न शुरू होगा। तो देखिए, बॉर्डर बनाने के बाद आप एक सिलाई सीधी और एक उल्टी बुन लीजिए और उसी सीधी सिलाई में अगर आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आप बढ़ा लीजिए। फ्रंट साइड से ये हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो है, पहली सिलाई। पहला फंदा अगर आपको बुनना है तो बुन लीजिए और उतारना है तो आप उतार लीजिए। मैंने पहला फंदा सीधा बुन लिया। अब वूल को अपनी साइड लाना है और देखिए ये जो अगले दो फंदे हैं इनको हमें कैसे बनाना है। दोनों फंदे एक साथ लेने हैं और वूल देखिए अपनी साइड रहेगा, इनको एक बार बुन लेना है। अब वूल को पीछे की साइड ले जाना है और इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है। ये हमारे दो फंदे हैं, ये भी हमारे दो फंदे बन गए। अब इन फंदों को हम सिलाई पर से गिरा देंगे। यहाँ पर कोई भी फंदा हमारा ना तो घटा है और ना बढ़ा है। अब इसी चीज को हमें आगे रिपीट करना है। वूल अपनी साइड लाएंगे, ये दो फंदे एक साथ लेंगे, इनको एक बार बुन लेना है। अब वूल को पीछे की साइड ले जाना है और इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है। फिर से वूल अपनी साइड लाए, दो फंदे एक साथ लिए, एक बार बुन लिया, वूल पीछे की साइड ले गए, इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लिया। वूल अपनी साइड लाए, ये दोनों फंदे एक साथ लेंगे, इन्हें एक बार बुन लिया, वूल पीछे साइड ले गए। अब इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लिया। वूल को अपनी साइड लाएंगे, दो फंदे एक साथ लेंगे, इनको एक बार बुन लेना है। फिर वूल पीछे साइड ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है।
वूल अपनी साइड, दो फंदे एक साथ लेकर एक बार बुने, वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेंगे। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बना लेनी है। बहुत ही आसान पैटर्न है और बहुत अच्छा लगता है ये बन करके। किसी भी कलर में आप इसको डालिए, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए दो फंदे एक साथ लिए, एक बार बुना, वूल पीछे ले गए। अब इन्हीं दोनों फंदों को एक साथ पीछे से बुन लिया। लास्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हुई और हम सेकंड रो पर आ गए बैक साइड से। पूरी सिलाई हमें उल्टी बुन लेनी है। इस पैटर्न में सभी उल्टी सिलाइयाँ उल्टी बुनी जाएँगी और सभी सीधी सिलाइयों पर पैटर्न डाला जाएगा। बैक साइड से हमारी ये पूरी सिलाई कंप्लीट हो गई सेकंड रो। अब हम थर्ड रो पर आ गए। इस रो में हम अपने पैटर्न को शिफ्ट करेंगे। तो देखिए, पहले हमने यहाँ पर एक फंदा सीधा बुना था, अब की बार हम शुरू में दो फंदे सीधे बुनेंगे। दो फंदे सीधे बुन लिए। अब हमें पैटर्न को वैसे ही डालना है जैसे हमने पहले डाला था। वूल अपनी साइड लाए, ये दोनों फंदे हम एक साथ लेंगे और दो का एक बुनेंगे। वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को पीछे से एक बार बुन लेना है। वूल अपनी साइड, ये दोनों फंदे एक साथ लेंगे, एक बार बुनेंगे। वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है। वूल अपनी साइड, ये दो फंदे एक साथ लेकर एक बार बुनेंगे। वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है।
वूल अपनी साइड, दो फंदे एक साथ लेकर एक बार बुने, वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लेना है। पूरी सिलाई हमें ऐसे ही बुनकर कंप्लीट कर लेनी है। दो फंदे एक साथ लिए, एक बार बुना, वूल पीछे ले गए, इन्हीं दोनों फंदों को एक बार पीछे से बुन लिया। वूल अपनी साइड, ये दोनों फंदे एक साथ लेकर एक बार बुने, वूल पीछे ले जाकर इन्हीं दोनों फंदों को हम एक बार पीछे से बुन लेंगे। ये लास्ट में दो फंदे सीधे बुनेंगे। फ्रंट साइड से ये हमारी थर्ड रो भी कंप्लीट हो गई। अब हम बैक साइड से फोर्थ रो पर आ गए। ये सिलाई भी हम पूरी उल्टी बुनेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि सभी उल्टी सिलाइयाँ उल्टी बुनी जाएंगी और सीधी सिलाइयों पर पैटर्न डालना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे चार सिलाई कंप्लीट हो गई। इन्हीं चारों सिलाइयों को आगे रिपीट करना है और पैटर्न डालते जाना है। इन्हीं रोज को आप रिपीट करते जाइए, पैटर्न आता जाएगा। अब की बार जब हम पैटर्न डालेंगे तो फिर से पहले एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर इन दोनों फंदों पर पैटर्न डालेंगे, आगे के दो दो फंदों पर पैटर्न डालेंगे। लास्ट में भी हमारा एक फंदा सीधा आएगा। उसके बाद जब हम पैटर्न डालेंगे तो शुरू में दो फंदे सीधे बुनेंगे। बस इसी बात को आपको ध्यान में रखना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डिजाइन बनकर इस तरह से आएगा। अगर मेरा डिजाइन आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए, जिससे मेरा नया आने वाला वीडियो आप जल्दी से जल्दी देख सकें। Thank you friends for watching my channel.